इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं सुकन्या समृद्धि योजना के बारे में कि किस तरह से आपको उसमें अकाउंट खुलवाना है और क्या-क्या जानकारी जो आपको पता होना चाहिए, सारी बातें इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं, इसलिए वीडियो को आप आखिरी तक जरूर देखिए। सुकन्या समृद्धि योजना का अकाउंट किसी भी पोस्ट ऑफिस या फिर कमर्शियल बैंक में खोला जा सकता है। आमतौर पर जिन बैंक्स में public provident fund account open करने की सुविधा मिलती है, वो सभी बैंक सुकन्या समृद्धि योजना अकाउंट खोलने की सुविधा भी मुहैया कराते हैं। पीएम मोदी ने इस योजना को साल 2015 में लॉन्च किया था। इसमें 7.6% फीसदी ब्याज मिलता है। आइए जानते हैं कैसे खुल सकता है अकाउंट। सबसे पहले आपको सुकन्या समृद्धि योजना अकाउंट खोलने के लिए फॉर्म की जरूरत पड़ेगी। नंबर दो, बेटी के बर्थ सर्टिफिकेट की जरूरत भी आपको होगी। अभिभावकों के पहचान पत्र की आवश्यकता होगी, जिसमें PAN card, ration card, driving licence, passport या फिर इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट आप लगा सकते हैं। नंबर चार, अभिभावकों को एड्रेस प्रूफ के लिए भी डॉक्यूमेंट सबमिट करने होंगे, जिसमें ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट, बिजली बिल या फिर राशन कार्ड दिया जा सकता है। नंबर पाँच, बैंक या फिर पोस्ट ऑफिस से आपके डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन होने के बाद आपका अकाउंट खुल जाएगा। अकाउंट खुलने के बाद अकाउंट होल्डर को पासबुक भी दी जाती है और इस स्कीम में मैच्योरिटी की ड्यूरेशन बेटी की उम्र 21 साल होने तक की है। आइए बताते हैं आपको योजना से जुड़ी कुछ खास बातें। सबसे पहली बात, बेटी की उम्र 18 साल पूरी होने के बाद उच्च शिक्षा के लिए 50% रकम निकाली जा सकती है। इस योजना के तहत आप अपनी बेटी के नाम से अकाउंट खुलवा सकते हैं। इसमें शुरू में 250 रुपए में खाता खोला जा सकता है। इसमें अधिकतम 1.5 लाख रुपए तक का निवेश आप कर सकते हैं। सुकन्या समृद्धि योजना में अभी 7.6% फीसदी सालाना ब्याज मिल रहा है। इस योजना के तहत पैसा लगाने पर इनकम टैक्स सेक्शन 80C के तहत टैक्स छूट का लाभ लिया जा सकता है। अगर आपका अकाउंट खोलने की मूल जगह से आप कहीं और शिफ्ट हो गए हैं तो चिंता करने की कोई बात नहीं है, क्योंकि यह अकाउंट देश भर में कहीं भी ट्रांसफ़र किया जा सकता है। इसके लिए कोई शुल्क भी नहीं देना होता। सुकन्या समृद्धि योजना पर मिलने वाला ब्याज सरकार हर तिमाही में तय करती है। अकाउंट खोलने के 5 साल के बाद बंद भी किया जा सकता है। हालांकि यह कई परिस्थितियों पर निर्भर करता है, जैसे कोई खतरनाक बीमारी होने पर या किसी दूसरे कारण से खाता बंद किया जा रहा हो तो इसकी इजाज़त मिल सकती है, लेकिन उस पर ब्याज सेविंग अकाउंट से मिलेगा। तो दोस्तों, ये था वीडियो सुकन्या समृद्धि योजना के बारे में। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आप शेयर करें, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, घंटी दबाएं और ऑल ज़रूर सेलेक्ट करें।